Welcome back students. तो आज हम class 8 chapter 1 crop production and management का rest of the topic cover करने जा रहे हैं। पिछले लेक्चर में हमने इरिगेशन पढ़ा था, फिर मेथड्स ऑफ इरिगेशन देखा हमने, और फिर हमने देखा कि वीड्स क्या होते हैं, रिमूवल ऑफ वीड क्या होता है, कौन से तरीके होते हैं वीड को रिमूव करने का। लेकिन इस पर्टिकुलर वीडियो में हम protection of pests, advantages and disadvantages of pesticides, फिर harvesting, threshing, winnowing, storage और फूड फ्रॉम एनिमल, इन सारे टॉपिक्स को डिटेल में कवर करेंगे। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि पेस्ट क्या होता है। टूथपेस्ट वाला पेस्ट नहीं, पेस्ट कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं, कुछ ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो हमारे क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, प्लांट्स को डैमेज कर देते हैं। जब भी वो किसी फील्ड में चले जाते हैं तो वहाँ का जो क्रॉप है वो तहस नहस करके रख देते हैं। So crops had be protected from being damaged by variety of animals such as insects, जैसे लोकेटस हो गया, टर्माइट्स हो गया। लोकेटस मतलब हो गया टिड्डी और टर्माइट यानी दीमक वगैरह, एंड रोडेंट्स, रोडेंट्स हो गया रैट। तो इस तरह के जानवरों को हम पेस्ट्स कहते हैं। इन सारे एनिमल्स और इंसेक्ट्स के अलावा भी कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो क्रॉप्स को अटैक करते हैं, लाइक बैक्टीरिया, वायरस, फंगी, जो क्रॉप्स को किसी तरह का डिजीज़ दे देते हैं और इन सारे डिजीज़ की वजह से क्रॉप यील्ड में भारी नुकसान भी आता है। तो इन सारे एनिमल, पेस्ट, इंसेक्ट वगैरह से या वायरस, बैक्टीरिया से बचने के लिए हम एक केमिकल का यूज़ करते हैं जो इस तरह के कीड़े को डिस्ट्रॉय कर देता है, रोडेंट्स को डिस्ट्रॉय कर देता है, डैमेज कर देता है और उससे डिजीज़ को फैलने से रोकता है, जिसे हम पेस्टिसाइड्स कहते हैं। पेस्टिसाइड्स को हम स्प्रेयर की हेल्प से स्प्रे करते हैं फील्ड में, या फिर लो लेइंग क्राफ्ट की हेल्प से हम फील्ड में इसे स्प्रे करते हैं। पेस्टिसाइड्स जनरली बहुत तरह का होता है, लेकिन हम इसमें पढ़ेंगे इंसेक्टिसाइड, फंगीसाइड और रोडेंटिसाइड्स के बारे में। इसके अलावा और भी पेस्टिसाइड्स होते हैं लाइक हर्बिसाइड्स और बैक्टीरिसाइड्स या फिर लार्विसाइड्स। हम ज़्यादा डीपली नहीं जाएंगे, जो हमें पढ़ना है वो उतना बस हम इसमें कवर करेंगे। तो इंसेक्टिसाइड्स क्या होता है? These are used to kill insects. Insecticides pesticide का एक टाइप है जिसे हम इंसेक्ट्स को किल करने में यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल में अगर आप देखें तो हो जाएगा D D T, dichloro diphenyl trichloroethane and B H C, benzene hexachloride. D D T chemicals असल में कलरलेस, टेस्टलेस और इनफैक्ट अडरलेस होते हैं। ये क्रिस्टलाइन केमिकल कंपाउंड होते हैं जिसे हम फील्ड में स्प्रे करते हैं ताकि इंसेक्ट जो है वो किल हो जाए। It was initially used with uh, great efforts to combat malaria, typhoid and uh, other insect-borne human diseases. ये सारे केमिकल्स जो हैं वो इंसेक्ट्स की बॉडी में जो न्यूरॉन चैनल है, आयोडीन आयन चैनल है, उसे ओपन कर देता है और फिर बाद में इनकी बॉडी में स्पैज्म होता है, ऐंठन होता है और फाइनली उनकी डेथ हो जाती है। अब जो हमारा नेक्स्ट पेस्टिसाइड है वो है fungicide. These are use to destroy fungi. Examples are sulphur salts and copper salts. Fungicides जो है वो प्लांट में जब फंगस लग जाता है तो उसे डिस्ट्रॉय करने में हेल्प करते हैं। ये फंगस के सेल को, अ, कम्प्लीटली डैमेज कर देते हैं। Okay, now our next pesticide is rodenticides. Rodenticides का इस्तेमाल हम रोडेंट्स को किल करने में यूज़ करते हैं। रोडेंट्स आर, अ, लाइक माइस और rat. Examples are warfarin and zinc phosphide. In examples को आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम देखेंगे कि पेस्टिसाइड्स का एडवांटेज क्या होता है और इसका डिसएडवांटेज क्या होता है। Pesticides help to kill pests quickly, therefore enhance food production. और पेस्टिसाइड को, अ, स्टोर करना भी बहुत आसान होता है और उसे हम अपने अकॉर्डिंग, अपने मन के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं time to time. Okay, now what are the disadvantage of pesticides? Pesticides air pollute करते हैं, वाटर पॉल्यूट करते हैं और साथ ही साथ, अ, सॉइल पॉल्यूट करते हैं। अगर ये वॉश अवे होकर, अ, वाटर बॉडीज़ में चला जाए तो जो पानी के अंदर रहने वाले जानवर हैं उन्हें बहुत नुकसान हो सकता है इससे। Pesticides are detrimental for the environment and produce considerable damage to ecosystems. अगर कोई पेस्टिसाइड के एक्सपोजर में है, मान लीजिए अगर पेस्टिसाइड कहीं पर स्प्रे किया गया एंड, अ, वहाँ पर जाकर के कोई इनहेल करता है, सांस लेता है, तो वो जो है पेस्टिसाइड उस इंसान या उस लिविंग ऑर्गेनिज्म के, अ, इम्यून सिस्टम को बहुत बुरी तरह से हार्म पहुंचाता है। The use of some pesticides may contribute to the development of resistance among the target pests. Resistance makes pest control considerably difficult. Pesticides human health को ही नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, बल्कि साथ साथ ये एग्रीकल्चरल लैंड को भी नुकसान पहुंचाते हैं। ये पेस्ट को तो, अ, किल कर देते हैं, इंसेक्ट को किल कर देते हैं, लेकिन साथ साथ जो बेनिफिशियल माइक्रोब्स होते हैं या फिर लाइक, अ, अ, अर्थवॉर्म और भी अदर माइक्रोब्स, उन्हें भी ये किल कर देते हैं। Let's move on to the another topic which is harvesting, threshing and winnowing. Once the crop has matured, it has to be cut from the main plant. Grains have to be collected from the crops and the waste should be separated from them. The entire processes involve these three steps: threshing, harvesting and winnowing. Harvesting वो प्रोसेस है जिसमें हम मैच्योर क्रॉप को कट कर लेते हैं फील्ड से, ताकि उसमें से हम ग्रेन निकाल सकें, ग्रेन अलग कर सकें। तो इस प्रोसेस को हम harvesting कहते हैं। Harvesting में क्या होता है, क्रॉप्स को पुल आउट कर लिया जाता है या फिर ग्राउंड से एकदम क्लोज करके उसे कट कर लिया जाता है।
सीरियल्स को अराउंड थ्री टू फोर मंथ लगता है मैच्योर होने में। हम harvesting को दो बार में कंप्लीट करते हैं। फर्स्ट टाइम हम मैनुअली यूज़ करते हैं, मैनुअली हार्वेस्ट करते हैं and the second time we use harvester. Harvesting के बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो है threshing. threshing के प्रोसेस में हम स्ट्रॉज से या फिर चफ से ग्रेन्स को सेपरेट करते हैं। स्ट्रॉज या चफ यानी कि हस्क जो हम गाय बैल को खिलाने के लिए यूज़ करते हैं, इसे हम मैनुअली भी कर सकते हैं, लेकिन these days we use a machine called combine. Combine असल में हार्वेस्टर प्लस थ्रेशर है, जिसे जो कंबाइंडली एक मशीन के फॉर्म में होता है। And now the third and the last step is winnowing. Usually ये जो winnowing है वो उन लोगों के लिए है, उन फार्मर्स के लिए है जो बहुत कम लैंड है जिनके पास, तो वो इस मेथड का यूज़ करते हैं चफ और ग्रेन को अलग करने के लिए, जिसे हम winnowing कहते हैं। इस प्रोसेस में क्या होता है कि हम एक हाइट से जाकर ग्रेन को गिराते हैं, ओके, और जब वो ग्रेन नीचे गिरता है तो इसमें विंड का बहुत बड़ा रोल है। विंड जो है वो जो भूसा होता है या हस्क होता है, जो छोटा-छोटा पार्टिकल उसमें रहता है, उसको उड़ा करके साइड कर देता है और जो हेवियर ग्रेन होते हैं वो नीचे ग्राउंड पर फॉल आउट हो जाते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है storage. हमने क्रॉप्स की harvesting कर ली, threshing कर लिया एंड winnowing भी कर लिया। अब बात आती है कि ग्रेन्स जो हैं उसे स्टोर किया जाए ताकि हम उसे अपने ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा करके यूज़ कर सकें। तो उसे ऐसे जगह पर स्टोर किया जाता है जहाँ पर ज़रा भी मॉइस्चर ना हो, इंसेक्ट ना हो, free from rodents and micro organisms. ठीक है, जो फ्रेशली हार्वेस्टेड ग्रेन्स हैं, सीड्स हैं, उनमें मॉइस्चर का अमाउंट ज़्यादा होता है और अगर किसी ग्रेन में मॉइस्चर प्रेजेंस है तो वो माइक्रोबियल ग्रोथ को प्रमोट करेगा, उससे ज़्यादा चांसेस होता है कि ग्रेन में कीड़े लग जाएं। Therefore to prevent this spoilage ये बहुत ज़रूरी है कि हम दोनों ही जगह को मॉइस्चर फ्री रखें, ग्रेन को भी मॉइस्चर से अलग रखा जाए और एरिया जो है, जो storage एरिया, उसे भी मॉइस्चर से फ्री रखा जाए। तो सबसे पहले हम ग्रेन्स को सन में सुखाते हैं, सनलाइट में सुखाते हैं ताकि मॉइस्चर सारा निकल जाए ग्रेन्स से। And then we pack this grains in gunny bags, या फिर हम मेटेलिक बिन्स का भी इस्तेमाल करते हैं इन ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए। Once they are dried and uh, then packed in gunny bags or metallic bins, uh, they are stored or shifted in godowns. This prevents the attack by insect, uh, pest, bacteria and fungi. ये जो लार्ज स्केल ग्रेन्स हैं इन्हें हम स्टोर करते हैं सिलोस या फिर ग्रेनरीज में to protect them from pest like rat, microbe and insects. Silos असल में large huge air tight containers होते हैं सिलेंड्रिकल शेप के, जिसमें हम ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं। Whereas the granaries are large room built above ground level to prevent rodents and pests from getting near to grain. Well, it's enough for today. In the next video, we will cover the rest of the topic. And if this video is helpful for you, then like, share and subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon.